लेकिन आज मैं आपको इस वीडियो में ट्रू को रापिकेशन के बारें बताऊंगा जो आप सभी को ज़रूर से पता होना ही चाहिए दोसो इससे पहले भी मैंने ट्रू को रापिकेशन के उपर बहुत सारे वीडियो बना चुका हूँ लेकिन आज मैं आपको इस वीडियो में ट्रू को रापिकेशन के अंदर चार अल्टिमेट सिक्रेट ट्रिक बताऊंगा जो आप सभी को 101 पता होना चाहिए और जब आप ट्रू कॉलर में वो चार ट्रिक कर लोगे आप जरूर से चौंक जाओगे और आपके दोस भी चौंक जाएंगे और दोसो इस अल्टिमेट चार सिक्रेट ट्रिक है जो फिलाल ट्रू कॉलर में नया एड हुआ है तो क्या है वो ट्रू कॉलर में चार नया सिक्रेट ट्रिक के बारे में जानने के जरूर वडियो को शुरू से लेका आकर तक देखिए तो चेलिए हम पढ़ा पढ़ से वडियो को स्टार्ट करते है दोसे वीडियो में बढ़ने से पहला आप सभी से रिक्वेस्ट रे जरूर से वीडियो को लाइक कर दीजिए और जिनों ने भी देखा हमारे यूटूब चनल को सब्सक्राइब नीचे देखिए लालंग में सब्सक्राइब बटन है सब्सक्राइब बटन को दबागे जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साइड में देखिए एक छोड़ा सा गंटी आइकोन है गंटी आइकोन को दबागे इसे अल पे सेट कर दीजिए ताकि जैसे ही कोई वीडियो अप्लोडों का आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंसे के और आप उस वीडियो को सबसे पहले देख सको फूर वीडियो के नीचे कमेंट सेक्षिन में आईए और यहाँ पर एक छोड़ा सा कमेंट लिखिए बताओंगा उसे जरूर से पूरा देख के जाना नंबर फोर ट्रिक वे आईपी ट्रीक है अगर आपको फोर में तुरू कॉला आप्रिकेशन नहीं है मैंने लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्सन देया आप मेरे link से true caller application को download कर सकती हो और दोसो एकीन मानिये जब मैं आपको true caller application में ये चार ultimate secret trick के बारे बताऊंगा आपका भी मन करेगा आपके phone में true caller application जरूर से होना ही चाहिए तो यहाँ पर सबसे पहले में true caller application open करूंगा true caller application open करने के बाद आपको ये same interface जगने को मिलेगा फिर उपर देखिए three line है तो यहाँ पर ये three line के उपर क्लिक कीजिए और यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोसो पहला trick और यहाँ पर देखिए आपको एक option देखने को मिलेगा your year on true caller यहाँ पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोसों यहाँ पर देखे 2020 year on true caller तो यहाँ पर इसे swipe कीजिए और यहाँ पर देखे 171 message यहाँ पर total 2020 में मेरे phone से हुए है तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ यह phone में सिर्फ मैं आप वीडियो दिखाने के लिए आपको वीडियो शूट काने के लिए यह यूज करता हूँ ज्यादा call याँ फिर message के लिए में यूज नहीं करता हूँ तो यहाँ पर ज्यादा data नहीं निकलेगा तो यहाँ पर दिखे message 171 और मैंने send किया है 4 message और मुझे receive हुए है 167 166 message मुझे receive हुआ है तो यहाँ पर फिर से swipe कीजिए और यहाँ पर दिखे 509 509 call यहाँ पर यह phone से हुए है 2020 में और यहाँ पर दिखे 327 call मैंने किया है और 182 call मैंने receive किया है यहां पर देखें, most call made, यहां पर वो बंदे का नाम है, जिस बंदे यहां पर बंदे के पास आप ज्यादा call किये होंगे, वो आपको यहां पर उसका नाम देखने को मिलेगा, और यहां पर देखें सबसे जो खास बात है, usually made call in the evening, मैंने evening को ज्यादा call किया है, यहां से swipe कीज और यहां पर next आपको देखने को मिलेगा, spam calls identified, और यहां पर देखें, one unknown calls identified, four message move to spam, तो यहां पर यहां पर यहां पर फिर सजी से swipe कीजिए, और यहां पर देखें, यह details बगरा यह दिया गया है, तीक है, यहां पर जैसे आप swipe करोगे, यहां पर complete history आपको देखने को 509 509 call यहां पर receive हुआ है, call हुआ है, 171 message total हुआ है, और यहां से यह आप share भी कर सकते हो किसी के साथ, दोसकर आप phone को constant use कियो देने, आपको यहां पर यह details देखने को मिलेगा, so मैंने यह phone को 2020 में ज्यादा use नहीं किया है, सिर्फ यहां पर video देखाने के लिए यह use किया था सो इससे को ना कोई call हुआ है, ना कोई message हुआ है, जो इसलिए यहां पर ज्यादा data नहीं मिला, so यह दा हमारा पहला trick अभी बात करते हैं, second trick दोसो यह ultimate trick है आप सभी के लिए, so आपको यहां पर यह three line पे click करना है, यहां पर click करने के बाद दोसो यहां पर option मिलेगा settings, settings पे click कीजिए, यहां पर setting पे click करने के बाद दोसो यहां पर general पे click कीजिए, और यहां पर दोड़ा नीचे आईए, और यहां पर आपको एक option देखने को मिलेगा, एक नया add हुआ है, missed call notification, अगर आप यहां से इसे on कर दोगे, अगर कोई बंदा, बंदी, कोई आपको call करते हैं, और आप उनके miss call, उनके call को receive नहीं कर पाते हो, busy रहते हो, drive कर रहे हो, कुछ भी हो रहाँ ठीक है, जब तक आप उनके pass callback नहीं करोगे, आपको यह missed call notification देता रहेगा, देखने को मिलेगा, यहां पर status bar से आपको हटाना पड़ेगा, यहां पर आपको यह missed call notification, यह feature मिलेगा जहां पर आपको यह alert करता रहेगा, जब तक आप उस बंदे को callback नहीं कर लेते, दोस्तों यहां पर जो third trick है, आपको इसी setting का अंदर मिलेगा, यहां पर देखिए आपको एक option देखने को मिलेगा, एक option देखिए, profile view notification, अगर आप यहां से इसे on कर लोगे, अगर true caller में उस गरर, ईसे पी ट्रिक है, जिसका अंतजार आपको काफ़ी time से था, दोस्तों यहां पर जो number 4 trick है, बहुत important trick है, तो सबसे पहले आपको यहां पर यह three line पर क्लिक करना है, यह three line के ऊपर क्लिक कीजिए, फोर यहां पर आपको settings पर क्लिक करना है, settings पर क्लिक कीजिए, setting पर क्ल ड्रायवीसी-Center प्राइविसी-Center पिर क्लिक कीजिए और यहां पर देखें को ओप्षन देखने को मिलेगा यहां पर निशायए और यहां पर डिखें की मई-2 øक्षन-मुप अप्रूम प्रोफाइल को नहीं चेक कर पाएगा, क्यूंकि जैसे आप true caller में किसी के पास मान की चेक कॉल करती हो, तो बहाँ पर क्या होतना आपका नाम दिखाई देता है, आप कहां से हो दिखाई देता है, इमेल आड़ी जो इनफरमेशन अपने पूट क्या होगा, तो एसे में क्या होगा ना, वहाँ पर आपकी जो डीटेल से उसे दिखाई नहीं देगा, तो ये भी आप कर सकते हो, लेकिन ये आपके उपर डिपेंड करते हैं, आप इसे किस परपस से यूज करोगे, आपकी प्रोफाइल यहाँ पर प्राइबेट होगा, जिसा आप फेस्बुक में प्रोफाइल प्राइबेट करते हो, वाटसब में प्राइबेट करते हो, तो ये चार अल्टिमेट ट्रिक आप ट्रू कॉलर के अंदर यूज कर सकते हो, जो नेया अपडेट हुआ, मैं असा करते हम कोई वीडियो पसंद नहीं होगा, वीडियो पसंद नहीं होगा, वीडियो के नीचे लाइक करना, शेर करना, आपका दिन शुबो, जे हिंदु,